Self Dr. Manju Meena, Assistant Professor in Chemistry from Government College Kota. आज हम NMR Spectroscopy के अंतर्गत कुछ सरल कार्बनिक अणुओं के पीएमआर स्पेक्ट्रा की व्याख्या करेंगे। सर्वप्रथम हम देखेंगे एथिल ब्रोमाइड के अंदर। एथिल ब्रोमाइड का एनएमआर स्पेक्ट्रा निम्न प्रकार से प्राप्त होता है। एथिल ब्रोमाइड के अंतर्गत संरचना सूत्र है C H three C H two B R. यहाँ पर दो प्रकार के प्रोटॉन विद्यमान हैं, सी एच टू प्रोटॉन और सी एच थ्री प्रोटॉन, और उसका स्पेक्ट्रम एनएमआर वाला इस तरह से प्राप्त होता है। अब इस स्पेक्ट्रम के आधार पर हम इसकी व्याख्या निम्न प्रकार से कर सकते हैं। यहाँ हम देख रहे हैं कि डेल्टा 1.7 पर एक ट्रिपलेट 1 2 3 ट्रिपलेट प्राप्त होता है और डेल्टा 3.3 के समथिंग एक क्वार्टेट है। इनके शिखर क्षेत्रों का मान थ्री रेस टू टू के अनुपात में है। इसकी व्याख्या हम निम्न प्रकार से कर सकते हैं कि ethyl bromide C H three C H two B R में दो प्रकार के प्रोटॉन है, क्रमशः मैथिल प्रोटॉन सी एच थ्री, दूसरा है मैथिलीन प्रोटॉन सी एच टू। अतः इसके पी एम आर स्पेक्ट्रम में दो संकेत थ्री रेस टू टू के अनुपात में प्राप्त होते हैं। मैथिल प्रोटॉनों के निकटवर्ती दो मैथिलीन प्रोटॉन हैं, अतः मैथिल प्रोटॉनों का संकेत एक ट्रिपलेट के रूप में प्राप्त होता है, टू प्लस वन बराबर थ्री। इसी प्रकार मैथिलीन प्रोटॉनों के निकटवर्ती तीन मैथिल प्रोटॉन हैं, अतः मैथिलीन प्रोटॉनों का संकेत एक क्वार्टेट थ्री प्लस वन के रूप में प्राप्त होता है। मैथिलीन समूह सीधा बी आर से जुड़ा हुआ है, जिसका कौन सा प्रभाव होता है? माइनस आई प्रभाव। इस माइनस आई प्रभाव के कारण इन प्रोटॉनों का विपरिरक्षण या डीशील्डिंग हो जाता है, अतः डेल्टा का मान बढ़कर 3.3 के समथिंग आता है। मैथिल समूह से सी एच, मैथिल समूह C H two B R से जुड़ा हुआ है, जिसके दुर्बल माइनस आई प्रभाव के कारण मैथिल समूह का भी थोड़ा सा विपरिरक्षण हो जाता है, अतः इसके डेल्टा का मान थोड़ा उच्च होकर 1.7 पर संकेत दर्शाता है। इस प्रकार से हम एथिल ब्रोमाइड के स्पेक्ट्रा की व्याख्या कर सकते हैं। सेकंड है एथेनॉल का डीएमएसओ विलयन के अंदर PMR spectra. DMSO means dimethyl sulphoxide. इसकी व्याख्या हम निम्न प्रकार से कर सकते हैं। एथेनॉल के अंतर्गत तीन प्रोटॉन हैं, क्रमशः ए प्रोटॉन मैथिल समूह का, दूसरा प्रोटॉन मैथिलीन का और तीसरा ओ एच प्रोटॉन। अतः इसके PMR spectra three raise to two raise to one के अनुपात में तीन सिग्नल प्राप्त होते हैं।
मैथिल समूह सी एच थ्री प्रोटॉन के निकटवर्ती दो मैथिलीन प्रोटॉनों के युग्मन के कारण इस समूह का सिग्नल अपेक्षा के, के अनुरूप 1.1 ppm पर ट्रिपलेट प्राप्त होता है। यह है ट्रिपलेट ए प्रोटॉनों का। इसी प्रकार हाइड्रोक्सिल समूह OH समूह का प्रोटॉन भी 5 ppm के सम के निकट अवशोषण प्रदर्शित करता है। OH समूह के निकटवर्ती दो मैथिलीन सी एच टू प्रोटॉन है, अतः यदि एथेनॉल शुद्ध अवस्था में लिया जाए तो इसका स्पेक्ट्रम कम ताप पर रिकॉर्ड किया जाए साथ ही और डाईमेथिल सल्फॉक्साइड DMSO जैसे अत्यधिक ध्रुवीय विलायक लिया जाए जिसका कि प्रबल विलायकन प्रभाव हो तो OH का सिग्नल एक ट्रिपलेट के रूप में प्राप्त होता है, जो कि हम यहाँ देख सकते हैं सी टाइप के प्रोटॉन का। लेकिन यदि जलीय एथेनॉल के अंतर्गत एथेनॉल का पीएम स्पेक्ट्रा लिया जाए तो एथेनॉल का हाइड्रोक्सिल प्रोटीन जल के हाइड्रोक्सिल प्रोटॉनों के साथ तेजी से अंतर परिवर्तित होते रहते हैं, अतः इनका युग्मन सी एच टू प्रोटॉनों के साथ नहीं हो पाता है और ये एक दूसरे को युग्मित नहीं करते हैं। अतः ऐसी स्थिति में एथेनॉल का हाइड्रोक्सिल प्रोटॉन एक सिंगलेट के रूप में रिकॉर्ड होता है, जिसको हम यहाँ देख सकते हैं। सी एच टू प्रोटॉनों का सिग्नल लगभग 4.5 ppm के निकट प्राप्त होता है। जब एथेनॉल शुद्ध अवस्था में स्पेक्ट्रम लिया जाता है तब तो मेथिलीन समूह के एक ओर तीन मेथिल प्रोटॉन है और दूसरी ओर एक हाइड्रोक्सिल प्रोटॉन है। कुल मिलाकर प्रोटॉनों के युग्मन के कारण पेंटेट प्राप्त होता है थ्री और एक ओ एच प्रोटॉन चार, तो four plus one is equals to five, अर्थात इसके अंतर्गत पेंटेट प्राप्त होता है। जबकि जलीय विलयन में स्पेक्ट्रम लेने पर ओ एच समूह का युग्मन निष्प्रभावी हो जाता है। इस कारण से केवल मैथिल समूह के तीन प्रोटॉनों के युग्मन के कारण एक क्वार्टेट प्राप्त होता है। अतः हम कह सकते हैं कि एथेनॉल का जब जलीय विलयन में पीएमआर स्पेक्ट्रा लिया जाता है तो हाइड्रोक्सिल प्रोटॉन सिंगलेट के रूप में और मेथिलीन प्रोटॉन क्वार्टेट के रूप में प्राप्त होता है, जबकि डीएमएसओ विलयन में हाइड्रोक्सिल समूह ट्रिपलेट दर्शाता है और सी एच टू समूह पेंटेट दर्शाता है।
नेक्स्ट एसिटैल्डिहाइड। एसिटैल्डिहाइड का पीएमआर स्पेक्ट्रम निम्न प्रकार से प्राप्त होता है। अणु में दो प्रकार के प्रोटॉन हैं, एक सी एच थ्री प्रोटॉन, दूसरा सी एच ओ प्रोटॉन। ये थ्री रेस टू वन के अनुपात में है। सी एच ओ समूह के विपरिरक्षण के कारण मैथिल प्रोटॉनों के सिग्नल निम्न क्षेत्र डेल्टा 2.2 पीपीएम पर प्राप्त होते हैं। सी एच समूह के प्रोटॉन के युग्मन के कारण मैथिल समूह का सिग्नल एक डबलेट के रूप में प्राप्त होता है। सी एच ओ समूह का सिग्नल निकटवर्ती तीन प्रोटॉनों के कारण एक क्वार्टेट के रूप में प्राप्त होता है। नेक्स्ट है one one two dibromo ethane. One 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 two tribromo ethane, इसका स्पेक्ट्रा निम्न प्रकार से प्राप्त होता है। अणु में बी आर से जुड़े हुए दो मैथिलीन सी एच टू प्रोटॉन व बी are to से जुड़े हुए मैथाइन सी एच प्रोटॉन, अतः स्पेक्ट्रम में दो सिग्नल प्राप्त होंगे टू रेस टू वन के अनुपात में। ये दोनों प्रोटॉन एक दूसरे के निकटवर्ती हैं, अतः परस्पर युग्मित होने के कारण इनके संकेतों का विपाटन हो जाता है। सी एच टू प्रोटॉन के निकटतम एक प्रोटॉन है, अतः इसका सिग्नल एक डबलेट के रूप में प्राप्त होता है। और सी एच प्रोटॉन के निकटवर्ती दो सी एच टू प्रोटॉन है, अतः सी एच का सिग्नल एक ट्रिपलेट के रूप में प्राप्त होता है। सी एच टू समूह एक इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाले बी आर समूह के साथ जुड़ा हुआ है, अतः इसके वी परिरक्षण अर्थात डी शील्डिंग प्रभाव के कारण सी एच टू समूह का सिग्नल निम्न क्षेत्र में डेल्टा बराबर 4.2 पीपीएम पर प्राप्त होता है, जबकि सी एच समूह के साथ दो बी आर परमाणु के साथ जुड़ा हुआ है, अतः इसमें डीशील्डिंग प्रभाव और प्रबल हो जाता है और सिग्नल निम्न क्षेत्र में डेल्टा बराबर 5.8 पीपीएम पर प्राप्त होता है। नेक्स्ट है एथिल एसीटेट का पीएम स्पेक्ट्रम। इसकी व्याख्या हम निम्न प्रकार से कर सकते हैं। एथिल एसीटेट के अंतर्गत तीन प्रकार के प्रोटॉन हैं, C H three, C H two और सी ए सी एच थ्री। अतः इसके पी एम आर स्पेक्ट्रम में three raise to three raise to two के अनुपात में तीन सिग्नल प्राप्त होते हैं। C double bond O ketonic समूह से जुड़े हुए मैथिल प्रोटॉन का संकेत निम्न क्षेत्र डेल्टा बराबर टू पीपीएम पर प्राप्त होता है और इससे जुड़े हुए कार्बन पर कोई प्रोटॉन नहीं है, जिससे युग्मन अथवा विपाटन की कोई संभावना नहीं है। अतः यह सिग्नल एक सिग्नल सिग्नलेट के रूप में प्राप्त होता है। सी एच टू समूह से जुड़े हुए मैथिल समूह ए प्रोटॉन का संकेत अपेक्षित रासायनिक शिफ्ट डेल्टा बराबर 1.2 पीपीएम पर आता है। इसके निकटवर्ती मैथिलीन के दोनों प्रोटॉन के साथ युग्मन के कारण इसके संकेत का विपाटन हो जाता है और यह एक ट्रिपलेट के रूप में प्राप्त होता है। मैथिलीन समूह के दोनों ओर प्रोटॉन सी डबल ओ समूह के विपरिरक्षण के कारण निम्न क्षेत्र डेल्टा बराबर 4.1 पर एक क्वार्ट्रेट के रूप में संकेत देता है। इस प्रकार से हम एथिल एसीटेट के स्पेक्ट्रम की व्याख्या कर सकते हैं। Toluene toluene C C six H five C H three के स्पेक्ट्रम को निम्न प्रकार से दर्शाया गया है। यहाँ पर थ्री रेस टू फाइव के अनुपात में कुल दो संकेत प्राप्त होते हैं, जिससे दो प्रकार के प्रोटॉनों की पुष्टि होती है, क्रमशः मैथिल सी एच थ्री व phenyl C six H five. Phenyl समूह के विपरिरक्षण के कारण मैथिल समूह का संकेत निम्न क्षेत्र डेल्टा बराबर 2.3 पीपीएम में प्राप्त सिग्नेट सिंगलेट के रूप में होता है। बेंजीन वलय की धारा के कारण फेनिल समूह के एरोमेटिक प्रोटॉन अत्यधिक विपरिरक्षित हो जाते हैं और अत्यंत ही निम्न क्षेत्र डेल्टा बराबर 7.1 पीपीएम पर एक संकेत दर्शाते हैं। चूँकि मैथिल व फेनिल समूह के मध्य एक प्रोटॉन रहित कार्बन है, परमाणु है, अतः दोनों प्रकार के प्रोटॉनों सी एच थ्री और सी सिक्स एच फाइव के मध्य कोई युग्मन नहीं होता है। अतः दोनों संकेत एक सिग्नलेट के रूप में प्राप्त हो रहे हैं, जहाँ किसी का भी विपाटन नहीं होता है। नेक्स्ट है एसिटोफिनोन। टालुइन की भांति एसिटोफिनोन में भी दो प्रकार के प्रोटॉन हैं, ए टाइप का प्रोटॉन, ये बी प्रकार के प्रोटॉन, जिनके क्षेत्र अनुपात थ्री रेज टू फाइव हैं। सी ओ कीटोनिक समूह के विपरिरक्षण प्रभाव के कारण मैथिल समूह का प्रोटीन संकेत क्षेत्र निम्न डेल्टा बराबर टू पीपीएम के लगभग प्राप्त एक सिंगलेट के रूप में होता है।
मैथिल प्रोटॉन के निकटवर्ती किसी प्रकार के प्रोटॉन नहीं होने के कारण यह सिंगलेट के रूप में प्राप्त होता है। सी डबल बॉन्ड ओ समूह एवं बेंजीन वलय के विपरिरक्षण प्रभाव के कारण बेंजीन वलय के प्रोटॉन अत्यंत निम्न क्षेत्र लगभग डेल्टा बराबर सेवन वन से एट पीपीएम के बीच में सिग्नल दर्शाते हैं। टालुइन के विपरीत एसीटोफिनोन के एरोमेटिक प्रोटॉन एक सिंगलेट के स्थान पर एक जटिल मल्टीप्लेट दर्शाते हैं। इसका कारण यह है कि सीओ समूह के माइनस एम प्रभाव के कारण वलय के तीन ऑर्थो पैरा प्रोटॉन व दो मेटा प्रोटॉनों की प्रकृति थोड़ी भिन्न हो जाती है और ये एक दूसरे के संकेतों का विपाटन कर देते हैं और इस प्रकार से सेवन से एट पीपीएम तक एक जटिल मल्टीप्लेट बनता है। इस यहाँ देख सकते हैं कि कीटोनिक समूह में ओ समूह की विद्युत ऋणता कार्बन से अधिक होने के कारण डबल बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ आकर्षित करता है। इस कारण से वहाँ माइनस आवेश आ जाता है और कार्बन अपने नज़दीक वाले कार्बन परमाणु से इलेक्ट्रॉन आकर्षित करता है। इस कारण से ये बंध टूटता है, यहाँ माइनस आवेश देता है और ये वाला बंध टूटकर यहाँ बन जाता है इस प्रकार से, और ये पूरी रिंग के अंतर्गत इस प्रकार से अनुनाद के द्वारा चलता रहता है। इसी कारण हम कह सकते हैं कि इसमें ऑर्थो, पैरा और दोनों मेटा प्रोटॉन की प्रकृति भिन्न हो जाती है। इसी कारण से यह एक मल्टीप्लेट के रूप में सिग्नल दर्शाता है। इस प्रकार किसी यौगिक के पीएमआर स्पेक्ट्रम में उसमें विद्यमान प्रोटॉनों के प्रकार, उनकी प्रकृति एवं उनके निकटवर्ती समूह की प्रकृति की जानकारी हमें प्राप्त हो जाती है, जिससे कि हम यौगिक की संरचना का अनुमान सहजता से लगा सकते हैं। Thank you.